Hello everyone, my name is Rahul Makwana and in the last video we were discussing the meaning of individual and market supply जे माँ आपड़े भी बात के री थी, के individual supply छे माँ individual firms ज्यारे supply नी बात करे येनुँ आपड़े जो आपड़े स्टडी करता हुए, then it is known as individual supply और ने अगर ये बदा individual supply अने firms नो total करी दे, then we will get the market supply So now we are going to see the graphs, टेबल येनु बने चे, अने graph चे, बने चे, ओके आजे graph ने टेबल चे, ये same demand जेऊच चे difference एटलो चे, के demand माँ जेरे price increase थती होई, त्यारे तमारे जे demand चे ये decrease करी देवानी अने supply माँ same trend चे, increasing trend होई, price अने supply ने direct relationship होई, जो price तमें increase करता होई, तो supply पन तमारे increase करवानी येनके simple logic चे, के seller होई, येने वधरे price मरती होई, तो supply पन वधरे कर से, वधरे selling कर से, so here the example is given of price per kg in rupees चे 10 थी 50, अने supply चे, येमाँ two firms नी supply IP चे, firm A and firm B, अने तमने market supply पन आई पी चे, जेमाँ A अने B firm नो total चे ने, so same रीतना तमारानू होई listing अटले के plotting करवाँ चे, graph की तो पिला आपड़े firm A नो, जेम demand मा firm A नो graph बने वतो, ये विज रितना supply मा firm A नो graph बन से, जेरे price 10 चे, त्यारे supply चे 80, मतला 100 थाडू down चे, then 22, 20 थी 180, तो price जेरे 20 चे, जेरे demand चे 180 चे, so एवि रितना तमारे plotting करवानू, एन जे तमने काव मर से, that will be this type of काव, जेरे plane takeoff कर अने demand काव, तमने जेरे plane land करतू होई, तमने आवा टाइप नो negative slope बन से, पाची, firm B नी supply चे, तो ये मां चे 10 थी 60, तो 10 price चे, अने supply चे 60 चे, पाची, ये विर इतना 20 थी 100, so price चे 20 एन supply चे 100, तो ये वितना तमने plotting कर से, we will also get this type of slope, इतले के always supply काव जे होई, तमने आ slope, right, so market supply नो तमे जेरे plotting कर सो, 10 price चे, तो येरे total चे, around 140, yes, and 20 थी 180, so 20 रुपीज नी price चे, त्यारे चे, supply चे, 280 चे, so 200 रुपीज चे, तो ये वितना तमे जेरे market नो supply काव बना से, you will also get this kind of positive slope, so it's a very easy thing, तमारे खाली आजे टेबल चे, येना, numbers चे, यादे ही राको ना, तमारे कोई पन इमेजनरी, आप दा इमेजनरी फिगर्स चे, तो तमें कोई पन लखी चे, तो तमें आमा 50-50 ना गेप में लखी चे, 50, 100, 150, पछी आया 100, यादो 200, 250, ये इतना पन लखी चे, पछी बना तो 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 करीने, आजे लखी ना, आया इमेजनरी ना लखता, आ बेनो टोतल लखचो, so that will be the individual market supply, अभर आपने, low of demand भाहिना था, तो तो ये रिदना, low of supply पण चे, let's see what low of supply is saying, when all other factors, मतलब के, बाकी ना जेतला price इवेना factors, ते आर constant, प्राइज इंक्रीस थवाथी सप्लाई एक्सपांद थाषै और प्राइज डिक्रीस त उद्ट थाषै थोड़ तम्हें ुं सामल रिल्लागते हैं जहे इव सेम लो ऑफ़ डिमान्ड जे झे एवज लो ऑफ़ सप्लाई झे difference एकलो चे जहार तमाँ फ्राइज इंगरीस तो demand contracts price decrease तो demand expands तो आमा तमारे उंधु लखो नुए price increase थाय 마음에 supply वद्य यह atbspand थाई यह price decrease थाई विभटे मतलब के contract मतलब के आ बने वचे positive relationship छे supply थाई loof demand नूए exactly उपसिट्ट तमारे लोग अपन पन एंदर लगवाना छे तो जह इतना एमा पन एंजम्शन से ता एंजम्शन आमा पन छे वे एंजम्शन कया छे तो जे अधर फेक्टर्स छे अपने जहार है अगर कही रूँ अधर फेक्टर्स अधर दिन प्राइज मां पोस्ट अप्रडॉक्शन लेवल ओफ लूओ घीजर एक्सपेक्टेशन फीचर प्राइस अधर फेक्टर्स तो ऐस्यां बदा छे इसं चन्वलाज़ दा शेन ऑध्या इंच्टर्स कि ओनेच्ट की श्टार्टिंस काया है तो यह बदा छेक्टर्स तो इंबदा चेक्टर्स और फेक्टर्स यॉश्त है कि सेम रहे से यह मातुने के नंबरों फर्म्स इंक्रीस था अधर फेक्टर्स मातु तो कॉंपीटिशन अलग एक थर्ड पॉइंट आपी दीदो छे पचीजे एक्सपेक्टेशन ओफ फीचर प्राइस यह पां सेंट रहे से अन अधर फेक्टर्स मतलग के गवर्मेंट पोलिसी च्पर्डेशन फेसीलिटी नेचिरल फेक्टर्स अब धा कॉंस्टेंट रहे सेंट मतलग के तमारे कायज नंती करवान। छे तमारा अधर फेक्टर्स अधर धिन प्राइस चे यह बदा फेक्टर्स नवें लख्वाना पाच्टर्स तमारे एल्ट करिग वान। रीमेंस तो एवी जरी में तमारे assumptions of law of supply मा करवाने छे पच्छी एवोँ टोपिक छे के relationship between price and supply मतलब किया price and supply वचे positive relationship छे तो इस सूं काम छे what are the reasons के जेना वचे positive relationship छे तो आथ थोड़ोग नववँ टोपिक छे तमने उच्छावनी probability वधार है मतलब तमने खबर नथी एवोँ टोपि तो आपने एवी जिचा होई के आपने वधारें वधारें प्रोफित मड़ें तो वधारें प्रोफित क्यारें मड़ें जहरे प्राइस वधारें होई प्रोड़क्त नीए जेटली प्राइस वधारें एटलो प्रोफित आपने वधारें मड़ें जेटलो आपने प्रोफित वधारें मड़ें एटलू आपने सप्लाई छे ये वधारें करसी मतलब के सप्लाई सवथी वधारें क्यारें होई जहरे प्राइस पन हायर होई त्यारें तो आ फर्स्ट प्राइज मां येलोको स्टोक भीगो करीने बेठा ता ये लोको सेलिंग करता नू था पंक हवे प्राइज वो धी गए सो हवे येलोको रेडी थी जासे सेल करा माथ सो इना थी पन सप्लाई छे ये इनक्रीज थाई अतलब कि現在 प्राइस जे विब Tabii इंक्रीज थाई अटले जे सप्प्लाइर्स एवा हाता जेने उची प्राइज मरती थी पेला फाई रूपीज नी पे नती तो एउ एक्सपेक करी ने बेठा था कि आगर जेता सेवन थासे अटले त्यां सुधी ये लोको सेलिंग करता नोता जे भी प्राइज सेवन थाएगे ये लोको सप्लाइ सी थी स्टाट कर देवी जो इस फॉस्ट पोइंट सा जेहुद सेवन प्राइज अगर बिंद धिर बदू सेम अखा चेप्टर निन था बदू आू फ्राइज ना जेहुद छे for you so expansion contraction मान पन एउट छे के जो price माँ change थवा थी supply माँ काई पन change थाई right other factors तो constant विये चे बट price मा अगर काई पन variation मतलग के change आवे अन्य एना थी supply माँ काई पन change थाई तो एने के वाई expansion ये contraction येमाँ पन same graph छे कोईज फरग नपी खाली difference येटलो होतो क्यों आवरी इतना graph मतलग के negative slope बने चे आमाँ positive slope बने चेटले so a थी तम्हें b जाओ तो a थाई contraction मतलग के supply होची थाई अन्य a पोइंट थी c पोइंट ये जाओ तो that is expansion मतलग के supply increase थाई आपने hypothetical example अच्छे तम्हें कोईपन amount चे लखी शाकोचो अन्य apple बढ़ले mango लखोई जे तमारे fruits लखाऊए vegetables लखाऊए लखाऊए लखी शाकोचो so that was expansion contraction पशे increase decrease माँ पन सेम अच्छे तो expansion contraction ना meaning मतमे येवो लग को तो ले के other factors remains constant तामे येवो लखानो increase decrease मा के price remains constant and other factors मा ज्यारे change आवे अना एना थी supply माचे चेंज आवे एने के वाई increase and decrease in supply right so अमा पने उच्छे थड़ूक वदारे लेंधी explanation के रोचे आपने येम खबर नो पड़े के सेम जेवोचे अटला माटे थड़ूक लेंधी करना ही कोचे पन तम्या आवे इतना येनों मीनिंग लखी सेको चेंज आवे इतना वेन अधर फेक्टर्स आमा कॉंस्टेंट की दू छे न expansion bond back शे में उपोसिट करना कॉन वेन अधर फेक्टर्स स्वरी विन प्राइस रिमेंस कॉंस्टेंट एन अधर फेक्टर्स changes and because of that if the supply makes or the supply changes then it is known as increased decreasing supply तो तम्या आमा वे इतना बनावी शेको चेंट वामा थोड़ डिटेलिंग एवे रूचे के फेक्टर्स अधर दिन प्राइस चेंज थाई छे आपड़ा फेवर मां मतलब के आपड़ा बेटर मां तो supply छे इंक्रीस थाई जासे आना अबर supply will be 400 kg पाछी नीचे तमने हुआ है पूछे के अगर एफेक्टर्स तमने नेगेटिवली मतलब प्राइस सेंब रेचे पन सप्लाई चे छे फेक्टर्स आपने अगेंस्ट मां चाहे छे मतलब आपड़ा अगेंस्ट मां तो सप्ला तो आमाँ पन सेंग कंशेप्टर छे ओक्या डीमान माँ पन एक्सेप्षैन्स चुझ दे लौफ डीमान न है तां आहमाँ पन एक्सेप्षैन्स के लववव शुपलाई चे अनन," एमॉब अ एक्सेप्षैन्स मां फ्रस्ट छे folk और इं ब्लोफ तुट प्राइज इंक्रीस था से तो सप्लाई चे ये पण बदी जा से ये रूल ये लो आ अमुक गूड्स चे जह माँ इंप्लीमेंट नती था तो ये मानों फरस्ट चे रेर गूड्स तो रेर गूड्स अट लगे के वा गूड्स पर एग्जांपल एंशियंट कोईन जो एंशिय तो ये लखाये लिए लिए अल्स निस्स्टेप्स है ओल बूक्स होई अल्ड होई ल्डेंडीक्राफ एंशंट है खाल गूड्स में अट अप्छाम आवे उना नैइन प्राइज शीनिंग ऊब्दाइक रेर गूड्स नेनों से शीलिंग मां कोई पन्यन ये ऑन उनिते उन चेंके, for example, milk, milk products, green vegetables, fruits, ripe fruits, मतलब के eatables, जितली items हो, जनरली, ये बधी वस्तु, perishable goods में आवे, जंक food ने, fast food नी वात में थाती, right, snacks नी वात में थाती, जे natural food, food छे, natural food, milk, vegetables, fruits, आब बधा छे, ये highly perishable में आवे, मतलब के, ये goods ने, तम्हें, long term माटे, store नो करी शको, storage करी शको, आपने, घरे, storage करता हुए, पन, long term माटे, storage, मतलब के, 6 मेना वरस दिवस, so, that is not possible, so, ये छे, ये perishable छे, तो, एटला माटे, ये वू थास है, के, एनी supply मापन, बो वधरे, change नहीं आवे, मतलब के, price decrease थाई जे, ये लोको छे, ये sell करां, ओचू करना केवू नहीं थाई, के, अगर ये ओचू करी राख से, तो, पईडू रेसे, ये पईडू बगड़ी गासा, तो, एने, खोटे-खोटू, काई पईशा, नहीं थोड़ाकता पईशा मड़ी जे, तो, देर्फोर, आवा टाइप ना, goods माँ, पण, चे, supply छे, ये लो, ये, implement नती था तो, पण, लास्ट माँ, तमने, एवू पण कीदू छे, के, अतियाना, टाइम माजे, लाइटेस्ट टेक्नोलजी छे, कोल्ड स्टोरीज, आवीवधी, फेसलेटी ज़रबल छे, तो, एना थी, आजे, एक्सेप्शन छे, पेरिशीबल गूर्ज नू, इपन, डीबेटेबल छे, डीबेटेबल छे, मतलब के, तमें, सामें, डीबेट करी सक्वाएं, के, आजे, लास्ट कंसेप्ट छे, आ थोड़ोक तमारे धियांती समझ वाना छे, केम के, इस कंसेप्ट इस वेरी इंपोर्टन, तमने ये, आ कंसेप्ट उपर थी, आना टोपीक उपर थी, येवी खब पड़ी चासे, के, सुकाम, डीमांड अने सप्लाई चेप्ट तमने एकनोमिक्स मा आवे चेना, तमने अगर जे था प्रेक्टिकल लाइफ मा के विर इतना हेल्पफुल थासे, So एटला मात, आ टोपीक चेप्ट, ये वाधर इंपोरंट चेप्ट, आना टोपीक चेप्ट ऊएवो नथी, So it is a very new topic, and it is a very important topic, so please pay attention, Topic चेप्ट प्राईस दीटर्मिनेशन इंद अ मार्केट, के मार्केट नियंदर जे प्राइस डी दितरमाइन थाई मतलब के प्राइज है था क्लोठ्स तो महaskंने ये क्लोठ्सनि प्राइस छें थाय थाई थाया ठांकार नवकरत Damn तो तमने एक imaginary schedule लाई पूछे demand ना supply नूँ जह मा price commodity रिज़ी छे 10, 20, 30, 40, 50 price of commodity आया तम्हें थोड़ू change करना को या price ने यावए demand आउसे it is a error so demand of commodity in kg and supply of commodity in kg तो आविरितना तम्हें या change करना को so तमने आई पूछे imaginary example मा price पछी इप्राइस उपर केटली demand चे ने ए प्राइस उपर केटली supply चे तो तमने ए टाइप नो schedule आए पो छे तो सवथी पहला तो तमार सूँ करानों के plotting करानों so हवे तमारे थडू आज शीडूल मात में जे नंबर्ज लोग है मामें तमने किधू तेम तमारे उध्यान राखवानू के price जेरे increasing trend उपर होई तो demand के भी होई decreasing trend उपर केम के जहें जहें price increase थाई एविरितना जे customers होई ए एनी demand चे ए decrease करता जाई जहें price increase थाती जाई एविर इतना आपड़ा जेवा suppliers होई ए एनी price increase करता जाई अटले price जो increasing राखवानू और price increasing नी साथे demand चे decreasing राखवानू पछी ए प्रमान तम्हें plot increase चको चो 10 price चे price here is 10 तो demand is 1000 तो here it is 1000 अने supply चे 200 तो आया supply 200 लिए चे मतलब 2 points था से 10 उपर 1000 उपर अने 200 उपर पछी 20 rupees चे क्यारे तमारी चे demand चे ते 800 चे मतलब के आयाँ चे and supply चे that is 400 so it is year point so 1 point आया था से अन 1 point आया पछी चे price मा demand ने supply बने चे मतलब के 600 उपर नीट था से बने पच्छी 40 price उपर ने पच्छी 50 price उपर तम्हें अभी इतना plot करी चाको चो अवे तम्हें जिया रहे एनी points ने join कर सो so you will get a demand काऊ negative slope and you will get a supply काऊ that is positive slope अवे आनाव पथी तमने के वे इतना खबर पेड़ी के you know price आ राकती तो जह point उपर demand आने supply काऊ मेच थाये मतलब कि intersect थाये तो ए पोइट ने तम्हें नाम आपी चाको चो equilibrium price मतलब कि आ जे price चे यह वी price चे जह माँ seller ने यह वी problem नथी कि मने ओचा profit थाये और जे customers चे एने पने वो problem नथी कि मने वधरे price pay करो चू मतलब कि बनने लोको satisfied चे तो एवा टाइप नी price ने के बाई equilibrium price के जह मा बायर ने seller बने लोको एकदम satisfied feel करता होई right so such kind of price is known as equilibrium price हवे जो तम्हें महानी लियो कि अत्यारे price 10 rupees चे तो तम्हें सूंकर सो लोको demand तो घणू करसे केम के बहुँ सस्ती वस्तों चे पांड supplier से supply करसे नई खाली 200 supply करसे quantity केम के एने एटलो वुदो profit चे मड़तो नथी he is not satisfied with the amount of profit that he is getting पांड जो price अगर 20 थे जे डबल थे जे तो इथोड़ोक satisfied थासे के ना आवे पेला कता मने वधाय प्राइस मड़ा चे त तो 10 रुबीज नी वस्तों वोती पांड तियार तो हुए 20 थे एटले थोड़ीक डीमांड चे तेला 1000 वती डीमांड हवे डीक्रीस थे जासे ने 800 थे जासे पच्छी जहरे प्राइस 30 थे जासे त्यारे लोको हजी डीमांड घटार से अने supplier चे एनी supply पन उधार से मतलब के एक्विलीब्रियम पॉइंट उपर आवी जासे मतलब के आ पॉइंट यह ओछे जेमा supplier अने चे customers डीमांड अने supply बेई लोकों ने कोई पन टाइप नो प्रोब्लेम चे यह पड़तो नथी हैं बने equally satisfied चे बोवांदो नथी हैं एटलू मोंकुई नथी लागतों एटलू सस चेज के हूँ तो थाउजन क्वांटिटी नी supply करूपन सामें डीमांड तो हुई जुई ने टली हैं जो प्रोब्लम में भी थासे के supplier जो वधरे पड़ती प्राइस राख सो तो supplier पासे stock चे 1000 यूनित मतलब के इने इच्छा चे 1000 यूनित सेल करवा नी एनी एबिलीटी तो पोतानी पासे supplier पासे जरी जासे stock मा येने पची उची प्राइसे वेचूच पड़ती हैं So the thing is के आ पोइंट येवो छे के equilibrium point के जहमा कोई ने supply रेना बायर ने वांदो नथी आओ तो कोई पन जेटली पन supply करे जेटली demand पन थी जाएचे बधू selling थी जाएचे जेटली production करे जेटली supply करे जेए बधी वस्तु sell थी जाएचे अन्ने price आपामो पन customers ने problem नथी So that is the price determination in the market तमने हूँ नानू येवो practical example आपको तो आपड़े ममी बेगा जियार आपड़े vegetable shop मार लेके शाक लेवाड़े जेता होए So तमें obviously जोयू जोसे bargaining करता के 50 rupees आपड़ा ममी जाएओ पूछे के 50 rupees टमेटो ना सुप्राइस चाते हैं के 50 rupees पर केजी अठले पहला bargaining कर से थोड़ू के 30 राखवा है 30 जारे केसे मतलब के जो वे तमारा ममी ने तमें demand समझो ने जे टमेट आवड़ा भाइजे ने तमें supplier समझो So demand छे ए supply ने M केसे के 30 rupees पर केजी पर supply केसे के ना I cannot मनेटलू ना पोसा M तो में market मां जो याओ बधा मां 50 rupees पर केजी चे हाँ पची सुन था से के bargaining बहु कर से पची demand छे आगड़ चालता था से Supply बोलाओ से demand ने के पाचा हो चलो 40 मा ले लिए एक्चुली demand ने एउद जो तो तो के 40 पर केजी मड़ी जाया है कोई पन ताइप नो प्रोब्लम नथी तो ये ने के बाच एक्विलिब्रिय प्राइस अना अवरिटना मार्केट निदा प्राइस चे दिट्यों मां 30 होई right so that was the chapter supply the chapter is over because के आपड़े दिमांड एतलु सारे रिटना काईरू तुम तुम तम एतलु सारे रिटना सेम जिए एतला हमादे शप्लाइ चेप्टर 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 तम नभोग एजी लाग से right so it is a very easy chapter and this chapter is officially over so we have completed the two chapters two chapters in the economics demand and supply so thank you and that's it for this video have a nice day